आए मंतोस भाव पुनेरी पॉल्टन विड़ने वाले हैं पैंगलिरू बॉल्स के परदीप नर्वाल से हेला कापनदी प्राइड ने क्या फैबिलिस शुरुवाद हुई थी पहला मुकाबला बहुती ज्यादर नेक तूनेक चला पुनेरी पल्टन भिड़ रहा है बुल्स के विरुद्ध अखला मिनामदार बढ़िया रिकॉर्ड उनके महराश्च्ट के ही रहने वाले और पुनेरी पल्टन की कप्तान शुबारम पुनेरी पल्टन ने अपने इस मुकाबले का परदीप नर्वाल तस का उसद है इनका यानि अल्मुस्ट हर मुकाबले में दस वॉइंट मिलते हैं और यहां पर दो शुरुआज चुम परदीप नर्वाल से उम्मीद नहीं की जाती जेनरली विश्लो स्टार्ट नेरी पल्टन अजिंके पवार इनके तो हम सब पैन है यह इनकी शपल फुटक के लिए जाने जाते हैं लेकिन चेंट टैकल में फसे बैंगलूरू बुल्स के दोनों ओपनिंग रेडर्स आउट होकर बहार दिका चुके हैं चार का हाउस है नितिन रावल आपको नजर आएंगे सौर अपनेंदल नजर आएंगे बच्ट क्या जादा अंदर जाएंगे मोहित स्पेशलिस है रेशांग दू और दाए कि मोहित पसंद करते हैं चार और पाच के डिफेंसे पोइंट स्कोर करना और यहां पे स्यम दिख कि सुनाई देने लग गया यहां पर जी हां यहां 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 मैंच की पहली एच पी रेजर जैन्सिक सुपर रेइन पावार टू थ्रिल इसे लगा एक सक्सेस्फुल टैकल में से निकले मोहित गोयत जिए बहुत जल्दी जो है बंगलिरू बोल्स अलाओ की दिशा में अ गौरफ को द्रीगी चेन ने ना को सबसे जल्दी बंगलूरू बूल्स अलाओ दो चुकी है पोनल्स आकिरकार हाथ तो आया बहुत ही अच्छा अलाओ ये बहुत ही कम समय पे या इस ने सटिए बंगलूरू का इस पेशन रखेगा। यही पेशेंस रखना होगा और वही किया और ज्यादा थर रेडर्स चाहेंगे कि पहले 5-10 सेकंड में काम कर लें क्यूंकि अंतिम 10 सेकंड में जबाब आते हैं तो प्रेशर रेडर पर होता है रेडर आउट वन पॉइंट उनेरी फल्टन कि चार और पांच के डिफेंस में बहुत पसंद करते रेड करना और सक्सेस्फुल रेट अगर इंका देखेंगे अब तो जाधा रहता है फिर से गल्ती करना है इनी तीन से यही कॉंपीडेंस है और हर एक टीम में ऐसा प्लियर ह काई लेकिन बंकत मोहिते ने पैर गिरफ्त में ले लिये थे तस से मस नहों पाई पुनेरी पल्टन कि रुनिंग हैंट टच कर सकते हैं सौरव नंदल के उपर पत्रीक के डाइव से बचना होगा यह सौरव नंदल और सौरेंदर दोनोंने मिल कर यह कमाल के अपर लगातार तीर हार के साथ आ रही है अच्छी बात है बोनस ओन है चैका हॉस है क्या वहां असलम नामदार थे राइट इन पिंडाइव आई पंकर्च को एक बात पुन है पकला गया प्लटन जिस तरह से असलम सही हमों के खेलते हैं मैच में तरशाद है कि अच्छे खिलाड़ी है वो यहां है साधारण सा रेड लगा में राइए बहुन को एक तकल फॉपॉइंट रॉप सूपर टैकल बगर की जकाड़ी है दूसरा सूपर टैकल फुटवर्ग जारी है लेकिन फुटवर्ग से काम ना होड़ा एक और बार टैकल हुए जिनके पवार पुनेरी पल्टन पुनेरी पल्टन तमिल सलाइवास का उत्ता गुस्सा है वो बेंगदुर बुल्स पे निकाल रही है एक और बार सूपर टैकल ओन या निकी या तो रेडर जीतेगा या डिपेंडर खाली हाथ कोई नहीं लोटेगा असला बिनामदार बढ़िया फुट वर्ग बार बार नंदल की तरफ जाते हुए बैक लगाने की कोशेश और उती का इंज़ार कर रहे थे सुरहिंदर सिंग अरे देखे जरा कॉन जाए नमबर लेवन रेडर सेफ वान पॉइंट उनेरी पल्टन पर बंगलूरू बुल्स के लिए तुशील को उपर्चिनिटी मिली है पाइदा उठाए के लिए के कानी का सब्सक्रावन सकते हैं कर्दी की राइट कवर ने और यहां पॉइंट आता हुए बंगलूरू बुल्स के लिए बंगलूरू बंगलूरू बुल्स का डिफेंस वर्दिस पुनेरी पल्टन के रेडर्स और बंगलूरू बुल्स के डिफेंडर्स ने क्या बढ़िया कमबाक कराया है इस मुकाबले में बंगलूरू बुल्स बना पुने रिपल्टन पहला हाफ अठारा ग्यारा बट बुल्स वापसी करेगा परदीफ नर्वाल लगों जो है उस सब्स्टिशन उन्हें कर दिया गया है युकि डिफेंस पर खेला चाती है पैंगलूरू बुल्स ट्रेड में भी पॉइंट्स आने मंत्रा जरूरी हो सकता है विल्कुल अर्शिद्र वैसे लहर उनकी डिफेंस की चल रही है और जिस तरफ की लहर हो उस तरफ बहे जाना चाहिए आप देख सकते हैं की कमबैक की कहानी बड़ी सिंपल है 15 वार टीमों ने 5 से जाधा पॉइंट से पिछड़ते में कमबैक किया है यह रिडर आउट वन पॉइंट उन्हें इस जलेगी बैंगली रुबूल्स की टीम बहुत इंप्रेसिव था यह एंकल होल्ड गॉरफ खत्री का तो अल्रेडी रॉप सूपर टैकल कर चुके हैं यह पहले हाँब में के काई है पंकर जोई देव तेव तेव ने दोनों आया किया है यह जर्शी नमब 14 न 22 आउट आउट अलाउट बचा देंगे तो पिछली थीन मैंचन में जोने गलतिया की है कहीं न कहीं इस पर पानी पेर सकते हैं बट नहीं अब ने कहां कि मैं मौझूद मेरे साफ जेन में डिपाइब भी मॉझूद है बोनस ने सिर्फ प अकली यहां पर बैंगलूरू बुल्स की स्ट्राटेजी समझने की कोशिश कर रहा हूं रिशांक आप पर दीप नर्वाल को सब्स्टिट्यूट करके बाहर बिठा रहे हैं पर दीप इस सीजन के अंदर देखे 28 पर दीप के नाव है यहां पर एक अच्छी रेट देखने पर दीप की तरफ से तक तक कोई तो यहां पर रेंग शुपार रहे हैं और लगातार पॉइंट लारे पंकच पॉमेंटम ले जाने का बुल्स के पास अच्छा मौका है डूर्ट आया है पंकच मोहिते आया है दोनो दिशा देखे पंकच पॉइंट ले रहे हैं इस बार प अच्छे पाउट पाउटन के पंकच मोहिते वन पॉइंट अदमुद कारे रहे हैं पिर से रहे हैं यह आप सुन सकते हैं असलम की आवाज और जिंक पावार को एक बाप फिर छुंड में खेर के अधिर आउट पार किया पुरे रिपलतन अधिर पंकच इदर से पंकच फंकर्स खड़े उसाओ और बैट जाओ यही पर थेल सबाट रेडर आउट इफेंस की बाटी और डिफेंस ने बैठा दिया इस बाग क्या पुनेरी पलतन के डिफेंस के प्रश्नों का उस्तर दे प अरे कोशिश बड़ी करी थी पंकच ने लेकिन पुनेरी पलतन अमन के पास प्लान्स कुछ और है पुनेरी पलतन वापस अपने पुराने पॉर्म में पिल्कुल यह लंबी डाइव लगा के रोका अमन ने प्रश्नों के अका शिंदे को जो है वो इसी कारण अंदर लाया गया है वोन पॉंट पॉंट है पुनेरी पलतन वापस लीकी पुट्वक किक का उप्योग करेगा पंकच जिस से पहले कि वो पुट्वक का यूज करें असला मिनामदार ने कहा कि मैं ही आता हूँ चैन लेक और यहां पर थाओं देता हूँ पंकच को यूपी ओदाज अगर आप रिशांत के बाद करी रहे हैं मंत्रा तो यूपी ओदाज नहीं का सिया था वो का पहले कुछ मुकाबले हारने के बाद प्ले पहुंचे थे बट्या पुट्वक कर रहे हैं पुनेरी पॉट्वक कर र अपनी स्केल्स पर और मेहना दिन की चोर मंजा रही है कोज बीदिनमेश सहाब ने मौकाब दिया और यह मौके को भुना रहे हैं कि बिल्कुल एक चैंपियन टीम है और चैंपियन की तरह खेलती एफ लुक्ति अधा मैच उपर निचे होई जाता है और चैंपियम के लियोग का रहे है पुनेरी पलतन के लिए और चांपनेरी पुने ने बहुत ही बहती बेतरीन है मंथरा ही है और मौका में लाए पुने रिपल्टर को एक बार वापत से जीत की लेहर पकड़ने का